हेलो दोस्तों, मैं हूं श्रीकांत, एक और नया वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको पब्लिक में कॉन्फिडेंटली व्लॉग्स को बनाने के लिए मेरे पांच टिप्स और ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा, जिन्हें आप अप्लाई करके पब्लिक में खुल के कॉन्फिडेंटली व्लॉग्स को बना सकते हैं। कुछ दिन पहले मैं एक टूरिस्ट प्लेस में व्लॉगिंग करने के लिए गया था। मैंने सोचा था कि वहां ज़्यादा भीड़ नहीं रहेगी, लेकिन वहां जाने के बाद पता चला कि उस जगह में पाँच हज़ार से भी ज़्यादा लोग मौजूद है। वहां एक इवेंट चल रहा था, बहुत भीड़ थी। मैंने बिना डरे कॉन्फिडेंटली जैसे सोचा था ना, उससे भी बेहतरीन तरीके से वहां व्लॉग को बनाया। सो, इसी तरह के बहुत सारे व्लॉग्स को मैं ऑलरेडी पब्लिक में बनाया हूँ। पहले मेरा कॉन्फिडेंस इस तरह नहीं था, मैं भीड़ देखते ही डर जाता था और Camera को बंद कर देता था। लेकिन अब वक्त बदल चुका है। अब मैं बिंदासली कॉन्फिडेंस के साथ पब्लिक में वीडियोस को बनाता हूँ। ऐसा क्या टिप्स और ट्रिक्स को मैं फॉलो किया जिससे मैं विदाउट फियर कॉन्फिडेंस के साथ व्लॉग्स को बना रहा हूं, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। ये वीडियो एक्चुअली हमारे कोर्स का कंटेंट है, फिर भी सबको हेल्प होता है सोचकर हम फ्रीली यूट्यूब में डाल रहे हैं। यदि आप व्लॉगिंग करना सीखना चाहते हैं तो व्लॉगिंग के बारे में हर एक चीज़ को बेसिक से लेकर एडवांस्ड लेवल तक सीखना चाहते हैं तो आप हमारे online thirty days vlogging course को ज्वाइन करके सीख सकते हैं। टोटली इस कोर्स में आप व्लॉग्स वीडियोस को बेहतरीन तरीके से शूट करना, व्लॉग्स वीडियोस को हाई क्वालिटी में एडिट करना और मोस्ट इंपॉर्टेंटली स्टोरी टेलिंग करना, ओवरऑल इस कोर्स में आप व्लॉगिंग के बारे में सब कुछ डिटेल में प्रैक्टिकली सीखेंगे। कोर्स को ज्वाइन करने के लिए roaring film school dot com को विजिट करें या तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेक करें। फिलहाल अब लिमिटेड टाइम के लिए डिस्काउंट ऑफर भी चल रहा है और ये ऑफर सिर्फ फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स को ही मिलता है। अभी कोर्स को ज्वाइन कीजिए, सीखिए और जल्दी सक्सेसफुल हो जाइए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, let's begin. Five tips to vlog in public without fear and with confidence. Tip number one, prepare well. Well begin is half done. आप किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो या व्लॉग्स को बनाने से पहले अच्छी तरह से प्रिपरेशन कीजिए। यदि आप ट्रैवल व्लॉग्स को बनाते हैं तो लोकेशन के बारे में अच्छी तरह से रिसर्च करें, कंटेंट को प्रिपेयर कर लीजिए। वहाँ क्या क्या है, क्या क्या दिखाना चाहिए, किस तरह दिखाना चाहिए और आपका आइटनरी किस तरह रहेगा, सब कुछ अच्छी तरह से प्लान कीजिए और सही गियर्स को सेलेक्ट करें। फॉर एग्जाम्पल, यदि आप एक्शन चीज़ों को शूट करने वाले हैं तो आपके लिए GoPro अच्छा रहेगा। यदि आप लो लाइट में शूट करने वाले हैं तो आपके लिए प्रोफेशनल Camera अच्छा रहेगा। यदि आप बहुत भीड़ में क्राउडेड जगह में शूट करने वाले हैं तो आप GoPro या फोन या कोई भी कॉम्पैक्ट कैमरास को यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ सेल्फी स्टिक, माइक की ज़रूरत है तो उनको भी प्रिपेयर कर लीजिए। वीडियो को शूट करने से पहले अपनी ड्रेस, बाल वाल सब कुछ ठीक है क्या नहीं एक बार चेक करें। If everything is fine, सब कुछ ठीक है तो आपको कॉन्फिडेंस अपने आप में ही आ जाएगा। इसलिए प्रिपेयर रहना बहुत ज़रूरी है। किसी भी व्लॉग को शूट करने से पहले मेंटली प्रिपेयर हो जाइए। ऐसा सोचिए कि मैं बहुत अच्छी तरह से इस व्लॉग को बनाऊंगा, कॉन्फिडेंटली पब्लिक में बात करूंगा। पॉजिटिव अफर्मेशंस के साथ व्लॉग को शुरू करें। Tip number two, be confident. Public में कॉन्फिडेंटली व्लॉग्स को बनाइए, डरिए मत, किसी को भी डरने की जरूरत नहीं है। खुल के बिंदासली अपनी व्लॉग्स में बातें करें।
अब मैं खड़ा हूं ना दोस्तों, इस जगह का नाम है किद्रापुर। ये महाराष्ट्र राज्य के कोल्हापुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है।
अपनी कंटेंट को प्रिपेयर कर लीजिए, लेकिन वर्ड टू वर्ड स्क्रिप्ट लिख के रट्टा मत मारिए। Never memorise word to word. अपनी व्लॉग्स में जो भी बोलना है ना, दिल से बोलिए। आप जैसे है ना वैसे नेचुरल तरीके से ही बातें करें।
और टोटल इस मंदिर का दोस्तों खूबी यही है स्वर्ग मंडप। यहाँ से स्वर्ग का ही नज़ारा दिखता है। वाकई में दोस्तों बहुत खूबसूरत ये दिखता है। और साल में एक ही दिन, कार्तिक पूर्णिमा के दिन दोस्तों यहाँ सेंटर में ही चांद दिखता है। असल में दोस्तों साल में एक ही दिन यहाँ चांद सेंटर में रात में बारह बजे दिखता है। देखिए दोस्तों यहाँ कुछ टूरिस्ट आ चुके हैं। आपको मंदिर किस तरह लगा सर?
बहुत अच्छा है,
बहुत बढ़िया है ना। देखिए हजारों साल पहले का मंदिर है दोस्तों, कितना खूबसूरत दिख रहा है। बहुत सारे इन्वेडर्स इसके ऊपर आक्रमण किए हैं, लेकिन आज भी कितना ज़बरदस्त है देखिए। और ये है ना दोस्तों, हम खड़े हैं ना, ये है मंच, और उस टाइम में इस मंच पर परफॉर्मेंस किए जाते थे।
पब्लिक रिएक्शंस को अवॉइड करें। पब्लिक को देख के नर्वस मत होइए। लोगों का काम है आपको देखना और आपका काम है तरक्की करना। अपने दिमाग से इस डर को हटा दीजिए कि लोग कहेंगे क्या। सबसे बड़ा रोग लोग कहेंगे क्या। देखो दोस्त, तुम अच्छा काम कर रहे हो लोग बोलेंगे, तुम बुरा काम कर रहे हो लोग बोलेंगे, तुम कुछ भी नहीं कर रहे हो तो भी लोग बोलेंगे। ये दुनिया ऐसे ही है, मतलब ही है। हमेशा एक बात को याद रखना, ये दुनिया हराम थी, हराम है और हराम ही रहेगी। कोई भी आपकी भलाई नहीं चाहता सिवाय तुम। आपको कुछ करना है तो, सक्सेसफुल होना है तो आपको कंफर्ट जोन से बाहर आना ही पड़ेगा। लोगों के बारे में सोचना बंद करें, लोगों को इग्नोर करें और कंटेंट के ऊपर ध्यान दो। Camera को अपना दोस्त बना लो। बात करते वक्त Camera के लेंस में ही देखिए। एक बार लोगों को देखना, एक बार Camera को देखना, ऐसा मत कीजिए। इससे आप कंफ्यूज हो सकते हैं और आपका कॉन्फिडेंस भी कम हो सकता है। इसलिए Camera में देखते देखते आराम से कंफर्टेबली बातें कीजिए। आप क्या बात करना चाहते हैं ना, क्लियरली बताओ। क्लियर और कॉन्फिडेंटली पब्लिक में व्लॉग्स को बनाइए। Self confidence is key to success, इसे याद रखिए। Tip number three, don't compare yourself with others. आप कभी भी खुद को दूसरों के साथ कंपेयर मत कीजिए। मैं छोटा हूँ, बड़ा हूँ, मैं मोटा हूँ, दुबला हूँ, ऐसा हूँ, वैसा हूँ, ऐसा मत सोचिए। आप यूनिक हो, आपके जैसे इस दुनिया में कोई नहीं। You are one and only masterpiece. भगवान ने हम सबको यूनिक बनाया है। हम सब में कुछ ना कुछ यूनिकनेस है, हम स्पेशल है। हकीकत यह है कि इस दुनिया में हमसे भी बेहतर कोई ना कोई है, और ये भी सच है कि हमसे भी नीचे लेवल पर हमसे भी कम स्किल्स वाले भी कोई ना कोई है। आप खुद को दूसरों के साथ कंपेयर मत कीजिए, खुद को खुद के साथ कंपेयर करें, आपके कल के साथ खुद को कंपेयर करें। पिछले महीने आप किस तरह व्लॉग्स को बनाते थे, अब किस तरह बना रहे हो, कितना इंप्रूवमेंट हो चुका है देखिए। दिन भर दिन बेहतर होते जाइए, छोटे छोटे इंप्रूवमेंट्स करते जाइए, जरूर आप एक प्रो व्लॉगर बनेंगे। और कुछ लोग ऐसा सोचते रहते हैं कि मेरे पास Camera नहीं, ड्रोन नहीं, iPhone नहीं, गाड़ी नहीं, अच्छा घर नहीं, वो नहीं, ये नहीं, फालतू में ही सोचते रहते हैं। आप इस गलती को मत कीजिए। आपके पास जो भी है ना, उससे काम को शुरू करें। Start with what you have, think big, start small, act now. एक व्लॉग में सिर्फ बीस परसेंट गियर्स मैटर करते हैं, बाकी अस्सी परसेंट आपके कंटेंट मैटर करता है। कंटेंट is king होता है। क्वालिटी कंटेंट बनाने के बारे में सोचिए। End of the day content matter करता है, ना कि आपके पास क्या है क्या नहीं। और आप दूसरे व्लॉगर से इंस्पिरेशन लीजिए, उनसे सीखिए, लेकिन दूसरों को कॉपी मत कीजिए, किसी की नकल मत कीजिए। आप जैसे है ना वैसे रहिए। आप ओरिजिनल है, ओरिजिनल ही रहो, बी ओरिजिनल। आपकी कहानी यूनिक है। Your story is your fingerprint. आप जैसे है ना वैसे नेचुरल तरीके से कॉन्फिडेंटली व्लॉग्स को बनाइए, आप जरूर सक्सेसफुल होंगे। Tip number four, be approachable. बहुत सारे व्लॉगर्स क्या गलती करते हैं कि लोगों को देख के, भीड़ को देख के दूर भागते हैं। अपनी वीडियो में लोगों को अवॉइड करने की कोशिश करते हैं, खाली स्पेस देख के खाली जगह में वीडियो बनाते हैं। इनके व्लॉग्स में ना के बराबर लोग दिखते हैं। आप इस गलती मत कीजिए। आप एंगेजिंग इंटरेस्टिंग व्लॉग्स को बनाना चाहते हैं तो अपनी व्लॉग्स में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्वॉल्व करें। पहले आप अप्रोचेबल रहिए। यदि आप ट्रैवल व्लॉग्स को बनाते हैं तो टूरिस्ट स्पॉट में बहुत सारे टूरिस्ट रहेंगे, वहाँ के लोग रहेंगे, उनको देख के डरिए मत, उनको हेट मत कीजिए। आप पब्लिक में व्लॉग बनाने लगे तो ऑफकोर्स चार लोग आपको देखेंगे, उनमें से कोई आके आपको पूछ भी सकते हैं। इसलिए आपको अप्रोचेबल रहना बहुत जरूरी है। लोगों के साथ फ्रेंडली व्यवहार कीजिए, लोगों को अपनी व्लॉग्स में इन्वॉल्व करें, इससे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और इंटरेस्टिंग व्लॉग भी बनेगा।
इस पॉइंट में मैं बस इतना ही कहना चाहता हूं कि आप कम्युनिकेशन सीखिए। अगर आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो मैं आपको इन किताबों को पढ़ने के लिए रिकमेंड करूंगा। Book number one, how to win friends and influence people. Book number two, the art of public speaking. Book number three, the quick and easy way to effective speaking. Book number four, develop self confidence, improve public speaking. ये चारों किताबें डेल कार्नेगी की द्वारा लिखी गई है। इन किताबों का लिंक्स को मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूं, चेक करें। Tip number five, practice practice practice. Practice makes us perfect. Public speaking सीखने के लिए प्रैक्टिस के बिना कोई भी शॉर्टकट नहीं है। पब्लिक स्पीकिंग को आप घर पे बैठकर चार यूट्यूब वीडियोस को देखकर सीख नहीं सकते। आपको चार लोगों में बात करना सीखना है तो आपको चार लोगों में ही जाना पड़ेगा और चार लोगों में जाके पब्लिक में जाके बात करना ही पड़ेगा। जैसे स्विमिंग सीखने के लिए पानी में कूदना ही पड़ता है ना, पब्लिक स्पीकिंग भी वैसा ही है। आप पब्लिक में व्लॉग्स किए बिना आप पब्लिक में कॉन्फिडेंटली व्लॉग्स बनाना सीख नहीं सकते। जितना आप पब्लिक में जाके प्रैक्टिस करोगे उतना ही आप पब्लिक स्पीकिंग में माहिर बनोगे। आईने में देख के बातें करके प्रैक्टिस कीजिए। आप पब्लिक में जाके डमी व्लॉग्स को बना के प्रैक्टिस कर सकते हैं। खुद अपनी वीडियोस को देखिए, आप कहाँ कहाँ गलती कर रहे हो देखिए। एक बुक को मेंटेन करें जिसमें आप कहाँ कहाँ गलती कर रहे हो ना, उनको लिखिए और उनको सुधारने की कोशिश करें। लोगों से फीडबैक पूछिए। ओवरऑल प्रैक्टिस कर करके पब्लिक में व्लॉग्स बनाना सीखिए। पहले एक दो बार आपको डर लगेगा, लेकिन आपको आगे आदत हो जाएगी। ये किस तरह है कि जैसे हम ड्राइविंग सीखते वक्त पहले एक दो बार हमको डर लगता है ना, बाद में प्रैक्टिस करने के बाद हम आराम से हाईवे पर भी फास्टली गाड़ी को चला सकते हैं ना, ये भी उसी तरह है। आप इन पांच टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो किया तो आप कॉन्फिडेंटली पब्लिक में व्लॉग्स को बनाना सीख सकते हैं। जोश, जुनून, जज्बा के साथ बेहतरीन तरीके से अपनी व्लॉग्स को बनाइए। यदि आप वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हैं तो आप हमारे online professional video editing course को ज्वाइन करके सीख सकते हैं। कोर्स को ज्वाइन करने के लिए roaring film school dot com को विजिट करें या तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेक करें। आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, यदि अच्छा नहीं लगा है तो इसे डिसलाइक कीजिए। यदि आप व्लॉगिंग के बारे में और भी वीडियोस को देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।